दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों दूसरी बार किसी गैर कांग्रेसी पार्टी की बनेगी पूर्ण बहुमत वाली सरकार। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों दूसरी बार होगा जब देश में गैर कांग्रेसी सरकार दूसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ अपने दम पर सरकार बनाएगी। भारतीय जनता पार्टी जश्न के माहौल में जुट गई है। एनडीए की सरकार बननी तय हो गई है। जीत की कहानी लिखने वाले BJP अध्यक्ष अमित शाह अपने लोकसभा संसदीय क्षेत्र से गांधीनगर से भारी मतों से आगे चल रहे हैं। वाराणसी से प्रधानमंत्री narendra modi की स्थिति काफी मजबूत होती हुई दिखाई दे रही है। वहीं rahul गांधी के हाथ से अमेठी फिसलता नजर आ रहा है। स्मृति ईरानी कड़ी टक्कर दे रही है। BJP को अपने दम पर जो जीत हासिल मिल रही है उस पर जीत की कहानी में पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, कर्नाटक, तेलंगाना जैसे राज्य की महत्वपूर्ण भूमिका दिखाई दे रही है। बिहार में गठबंधन के कारण कुछ सीटों का फायदा हुआ है तो उत्तर प्रदेश में सपा बसपा गठबंधन के कारण कुछ सीटों का नुकसान भी दिखा, दिखाई दे रहा है। सबसे ज्यादा फायदा पश्चिम बंगाल में दिख रहा है, जहां पर पूरे चुनाव प्रचार में हिंसा हुई। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह की रैली नहीं होने दिया गया। उसके बाद रोड शो में भी जमकर के हंगामा हुआ, जिसके कारण चुनाव आयोग ने 20 घंटे पहले ही प्रदेश में चुनाव प्रचार पर रोक लगा दी गई थी। बिहार में जब गठबंधन की बात चली तो BJP ने अपनी जीत हुई सीट को छोड़कर के भी नीतीश कुमार के साथ बराबरी का समझौता किया। इसका परिणाम दिख रहा है कि राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस एवं अन्य दलों के साथ महागठबंधन कोई करिश्मा नहीं दिखाई दे रहा है। हरियाणा और कर्नाटक में BJP को फायदा हुआ है, वहीं पूर्वोत्तर राज्यों में इसका असर दिख रहा है। असम के 2 से 3 सीटों पर BJP को फायदा हो सकता है। BJP के अनुसार जमीनी स्तर पर मजबूत कार्यकर्ताओं को टीम में काफी मेहनत की है। जीत की कहानी लिखने वाले बूथ के स्तर पर कार्यकर्ताओं को भी पूरी फौज नजर आ रही है। आपको बता दें कि वैसे तो एग्जिट पोल में साफ हो गया था कि एनडीए को महत्वपूर्ण जीत मिल सकती है, लेकिन खुद इसके आज के परिणाम काफी ऐतिहासिक हो जाता है। कांग्रेस के अलावा BJP ऐसी दूसरी पार्टी हो जाएगी जो अपने दम पर दूसरी बार सरकार बनाएगी। भारत में नक्शे के भगवा रंग और गाढ़ा हो गया है। देश की जनता एक बार फिर से मोदी सरकार ला रही है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, इलेक्शन रिजल्ट में पश्चिम बंगाल में BJP ने ममता बनर्जी के गढ़ में लगाई सेंध, 18 सीटों पर बनाई बढ़त। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में BJP को ऐतिहासिक सफलता मिलती दिखाई दे रही है। रुझानों में BJP को 18 सीटें का जबरदस्त बढ़त मिल रही है। यहां BJP और ममता बनर्जी के बीच, टीएमसी के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है। BJP की सफलता को देखते हुए कहा जा सकता है कि उनके ममता बनर्जी के गढ़ में जबरदस्त सेंधमारी की है। BJP के लिए यहां सफलता किसी करिश्मे से कम नहीं है, क्योंकि साल 2014 में BJP को पश्चिम बंगाल में सिर्फ 2 सीटें मिली थी, लेकिन लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह के प्रचार में मतदाताओं पर गहरी छाप छोड़ दी है। रुझानों में टीएमसी के 22 सीटों से आगे चल रही है और 2014 की तुलना में उसमें 12 सीटों का नुकसान देखा जा सकता है। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में 42 लोकसभा सीटों के मुकाबले से साल 2014 में तृणमूल कांग्रेस को चौंतीस सीटें, कांग्रेस को चार सीटें, BJP को दो, जबकि लेफ्ट को खाते में दो सीटें मिली थी। पश्चिम बंगाल में पहले से ही BJP और ममता बनर्जी के बीच तृणमूल कांग्रेस के बीच मुख्य मुकाबले की उम्मीद थी और शुरुआती रुझान में यह भी साबित हो गया कि चैनल के एग्जिट पोल में इन्हीं दोनों पार्टियों के बीच मुलाकात दिखाया गया है। आपको बता दें कि BJP ने इस बार लोकसभा चुनाव में ममता बनर्जी के गढ़ में सेंध लगाने के लिए पूरी ताकत झोंक दी थी। यहां चुनावी रैलियों में BJP और टीएमसी के बीच जबरदस्त नारेबाजी का दौर भी चला था। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में हुए चुनाव के हर चरण में एक बात कहीं ना कहीं हिंसा के खबरें तो सुर्खियों में रही, लेकिन अंतिम चरण में पहले ऐसे कोलकाता में BJP Amit Shah के रोड शो के दौरान हिंसा, पत्थरबाजी और आगजनी के कारण चुनाव आयोग ने पूर्व निर्धारित समय से कुछ दिन पहले ही चुनाव खत्म होने का आदेश भी दे दिया था। इस चुनाव आयोग का फैसला ऐतिहासिक था, इसीलिए सबसे पहले ऐसा भी राज्य नहीं हुआ जहां आयोग ने इस निर्णय में काफी आलोचना भी हुई। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बिहार में सुनवा मना एनडीए महागठबंधन को दो सीटें की लालच। जी हाँ दोस्तों, आज तक के एग्जिट पोल सर्वे में कांग्रेस आरजेडी के कई दिग्गजों का बिहार में चुनाव जीतना आसान नहीं लग रहा था। पटना साहिब संसदीय क्षेत्र में कांग्रेस के शत्रुघ्न सिन्हा पाटलिपुत्र के आरजेडी के टिकट पर चुनाव लड़ रही थी। लालू प्रसाद की बेटी मीसा भारती बेगूसराय से सीपीआई के टिकट पर चुनाव लड़ रहे कन्हैया कुमार चुनाव से पिछड़े दिखाई दे रहे हैं। एग्जिट पोल में बिहार में प्रधानमंत्री narendra modi और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जोड़ी रिकॉर्ड दर्ज करा सकती है। इस बार एनडीए को 40 में से 38 सीटें मिलती नजर आ रही है। वहीं आरजेडी में वो एक और कांग्रेस को एक सीटें सिमट सकती है, जबकि झारखंड में BJP गठबंधन के खाते में 12 से लेकर के 14, कांग्रेस के खाते में दो सीटें दिखाई दे रही है।
रही है।
दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चुनाव नतीजे देख करके मतगणना केंद्र पर ही कांग्रेस जिलाध्यक्ष की हार्ट अटैक से मौत हो गई है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में सीहोर में एक मतगणना केंद्र पर सीहोर जिला कांग्रेस अध्यक्ष रतन सिंह ठाकुर के हार्ट अटैक से मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि रतन सिंह ठाकुर मतगणना केंद्र पर वोटों की गिनती देखने के लिए पहुंचे थे, लेकिन अचानक वो बेहोश होकर के गिर पड़े। मतगणना केंद्र पर मौजूद लोगों ने बताया है कि सीहोर जिला कांग्रेस अध्यक्ष रतन सिंह ठाकुर अपने साथियों के साथ मतगणना केंद्र पर आए थे, तभी वे नतीजे देखते हुए खासकर कुर्सियों पर गिर गए और उन्हें तत्काल अस्पताल लेकर के जाया गया, जहां उनकी मौत हो गई है। आपको बता दें कि मालूम होगा कि देश में लोकसभा चुनाव की काउंटिंग अभी चल रही है। रुझानों में BJP 300 से आंकड़े पार कर चुकी है। मध्य प्रदेश में खास करके BJP बड़ी जीत हासिल कर रही है। कांग्रेस के कई दिग्गज नेता हारते हुए दिखाई दे रहे हैं। 2014 में लोकसभा चुनाव के मध्य प्रदेश में BJP की बड़ी बाजी मारी थी, जहां पर 29 सीटों पर 27 सीटें जीत की थी, जबकि कांग्रेस दो सीटों पर जीत पाई थी। हालांकि आपको बता दें कि मोदी लहर होने के बावजूद मध्य प्रदेश की गुना और छिंदवाड़ा सीट BJP कांग्रेस से हाथ से छीन जा रही है, लेकिन इस बार कांग्रेस की बची सीटें भी BJP जीत गई है।
जी
हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव 2019 में कांग्रेस की दुर्दशा का जिम्मेदार कौन, कहां बड़ी गलती कर बैठे rahul गांधी। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की कुल 42 लोकसभा सीटों पर राज्य की सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस और भाजपा के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है। शुरुआती रुझान में तृणमूल कांग्रेस जहां 24 सीटों पर आगे थी, तो वहीं भाजपा ने राज्य में पहली बार शानदार प्रदर्शन करते हुए 17 लोकसभा सीटों पर बढ़त बना ली है। पूरे देश में BJP की लगभग 280 सीटों पर आती दिखाई दे रही है। दूसरी ओर कई राउंड की मतगणना के बाद अमेठी में rahul गांधी पीछे चल रहे हैं। दूसरी ओर हरियाणा, गुजरात, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान में एनडीए लगभग क्लीन पीच के हालात में पहुंच चुकी है। सबसे ज्यादा चौंकाने वाले आंकड़े बिहार और उत्तर प्रदेश में मिल रहे हैं, जहां महागठबंधन ने पूरी तरीके से BJP से आगे पूरी तरीके से फेल हो गए हैं। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में BJP आगे चल रही है और सपा बसपा के लिए बहुत बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि कर्नाटक में लोकसभा सीटों में 28 में से 23 सीटों पर भाजपा अपने प्रतिद्वंदियों से आगे चल रही है। राजस्थान में लोकसभा सीटों की मतगणना में भाजपा की अगुवाई वाला राजग सभी 25 सीटों पर आगे चल रहा है और सुबह 11:30 बजे तक के रुझान में लगभग 14 उम्मीदवारों की बढ़त 1 लाख से अधिक मतों से हो गई। आपको बता दें कि भीलवाड़ा सीट पर तो प्रत्याशी की शुरुआत बढ़कर के 3 लाख से भी अधिक हो गई। इस बात क्या होगा कि ऐसा वजह क्या हो सकता है कि 5 साल में सत्ता विरोधी लहर के बाद भी कांग्रेस या विपक्ष जीत हासिल नहीं कर पाए। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मोदी के राष्ट्रवाद के आगे कांग्रेस पूरी तरीके से फेल है। जी हां दोस्तों, ऑपरेशन बालाकोट के बाद BJP राष्ट्रवाद की लहर के पर सवार हो गई, जबकि कांग्रेस के इस पर सबूत मांगते नजर आ रहे हैं। मोदी के इस चुनाव में सेना और BJP की छवि को एक कर दिया और ऑपरेशन बालाकोट के बाद BJP का विरोध मतलब सेना का विरोध हो गया और rahul गांधी इस अवधारणा को तोड़ नहीं पाए। जी हां दोस्तों, फेल हो गए rahul गांधी का मुद्दा। बीते 2 वर्ष में कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने रफाल डील में प्रधानमंत्री मोदी पर सीधे घोटाले के आरोप लगाए और मंच से उन्होंने चौकीदार चोर के नारे भी लगाए, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने इस आरोप का मुलाकात आक्रमण करते हुए किया और चौकीदार चोर है के नारे को जवाब में उन्होंने मैं भी चौकीदार का नारा दे दिया। अब ऐसा लग रहा है कि rahul गांधी का सीधे प्रधानमंत्री मोदी पर घोटाले का आरोप लगाया जाना जनता को पसंद नहीं आया। जी हां दोस्तों, घोटाला मुक्त सरकार चाहती है। प्रधानमंत्री मोदी के 5 सालों में कार्यकाल में किसी भी मंत्री पर एक भी घोटाले का दाग नहीं है। रफाल मुद्दे पर भी कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी को अपने बयान पर सुप्रीम कोर्ट से माफी मांगी थी। इसका असर पर भी निश्चित तौर पर वोटरों पर जरूर हुआ होगा। जी हां दोस्तों, महंगाई इस बार मुद्दे नहीं बनी। इस लोकसभा चुनाव में खास बात यह थी कि पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने के बाद भी जरूरी चीजों के दाम नहीं बढ़े। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कांग्रेस नहीं कर पाई गठबंधन। यूपीए को मजबूत करने की कवायद में कांग्रेस पूरी तरीके से नाकाम साबित हुई है। कांग्रेस और तमिलनाडु में कांग्रेस को महागठबंधन का फायदा नहीं हुआ है, लेकिन उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में कांग्रेस के कई गठबंधन नहीं कर पाई है। आपको बता दें कि हालांकि कांग्रेस को गठबंधन के बाद भी फायदा मिलता या एक, एक सवाल है।
कांग्रेस का घोषणा पत्र भी बहुत बड़ा था। कारण क्या था कि ऑपरेशन बालाकोट के बाद जहां देश राष्ट्रवाद की लहर का पर सवार था, तो वहीं कांग्रेस के घोषणा पत्र में जम्मू कश्मीर से जुड़े अनुच्छेद 370 को छेड़छाड़ नहीं और सेना को मिलने वाले अफस्पा को हटाने का जिक्र किया गया, जिसको प्रधानमंत्री मोदी ने जमकर के मुद्दा बनाया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है सेंसेक्स निफ्टी की बढ़त पर धीमी रुपए की मजबूती घटी। जी हां दोस्तों, चुनावी रुझान के सामने आते ही शेयर बाजार में रिकॉर्ड तोड़ जीत की है। सेंसेक्स और निफ्टी दोनों की जबरदस्त उछाल देखने को मिला है। बाजार की इस तेजी से अंदरूनी इंटरप्राइजेस के शेयर में खास उछाल देखने को मिला है। बाजार को एनडीए को मिली बढ़त के साथ यह दिखाई दे रहा है। चुनाव नतीजों के रुझानों में ऐसा लगता है कि बाजार को अभी और तेजी मिल सकती है। इसका सबूत यह है कि बाजार में एक बार फिर से 900 पॉइंट की उछाल दर्ज की गई है। इससे ऐसा लगता है कि नतीजों के आने के साथ ही बाजार में नई ऊंचाई ले, ले सकता है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि चुनाव नतीजों के रुझान के दौरान सेंसेक्स 1000 पॉइंट तक चढ़कर के नीचे उतर आया है। सेंसेक्स की यह बढ़त अब तक के 250 पॉइंट पर थम गई है। वहीं निफ्टी की बात करें तो 120 पॉइंट पर रह गई है। दूसरी बाजार बात करें तो रुझान के बाद एक बार ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया है। सेंसेक्स चालीस हजार का आंकड़ा पार कर चुका है और निफ्टी बारह हजार का। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि चुनाव नतीजों के रुझान में उत्साह होकर के चालीस हजार के पार पहुंचने के बाद 700 पॉइंट नीचे गिर गया। वहीं निफ्टी भी गिर करके 11,800 पर जा पहुंचा है। निफ्टी पहली बार 12,000 पर पहुंच चुका था।